हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel technical for users में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्यूटर कोर्स का जो dca course है उसका पार्ट टू लेकर आए हैं। मुख्य रूप से इस वीडियो में हम आपको ms paint के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको ms paint को कैसे स्टार्ट करना है, ms paint का जितना भी टूल है उसका क्या यूज़ होता है और कैसे करना है, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को बिना देर करते हुए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि आप अपने कंप्यूटर में microsoft paint को कैसे ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों दो तरीका है microsoft paint को ऑन करने का। सबसे पहला तरीका ये है कि आप अपने कीबोर्ड बटन में विंडोज़ प्लस आर बटन को दबाना है। जैसे ही आप दबाएंगे तो आपके सामने देखिए ये एक तरीके का रन करके आएगा और ओपन की जगह पे आपको टाइप कर लेना है ms paint और ओके बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ये इस तरीके से ms paint open होकर के आ जाएगा। अब जो दोस्तों दूसरा तरीका है उसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे विंडोज़ बटन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप पेंट देख रहे हैं, इस पे आपको डबल क्लिक कर लेना है। तो फिर क्या होगा कि आपके सामने इस तरीके से microsoft paint ओपन होकर के आ जाएगा। दोस्तों सबसे ऊपर में आप देख रहे हैं कि ये जो एडिट वगैरह का ऑप्शन है अनटिल पेंट लिखा हुआ है, ठीक है। या आप कोई भी फाइल ओपन करते हैं तो इसका नाम यहाँ पे लिखा रहता है, तो हम लोग इसको क्या कहते हैं, टाइटल बार। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं होम व्यूज़ वगैरह लिखा रहता है, तो हम लोग इसको कहते हैं मेन्यू बार। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये जो टूल्स वगैरह आप देख रहे हैं इसको हम लोग टूल बॉक्स भी बोलते हैं या टूल्स बार भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से शेप्स को देख सकते हैं, हम इसको शेप बॉक्स बोलते हैं। उसके बाद दोस्तों इस साइड आप देख सकते हैं कि बहुत सारा कलर जो है एक डब्बे के अंदर है, तो हम लोग इसको क्या कहते हैं, कलर बॉक्स बोलते हैं, ठीक है। अब दोस्तों इस कॉर्नर पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप यहाँ से देख सकते हैं कि बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है आपके सामने। तो उससे पहले आप यहाँ पे जान लीजिए इस तीनों बटन का नाम क्या है। सबसे पहले ये जो आप देख रहे हैं माइनस का बटन, इसको हम लोग मिनिमाइज बटन बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो ये बटन देख रहे हैं बीच वाले, इसको रिस्टोर डाउन बटन बोलते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं क्रॉस का, इसको हम लोग क्लोज बटन बोलते हैं। अब सबसे पहले हम ये बताते हैं कि न्यू पे क्लिक करने से क्या होगा। दोस्तों अगर आप न्यू पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने microsoft paint का एक नया पेज ओपन होकर के आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं ओपन है, तो ओपन पे आपके पास दो ऑप्शन है। एक, आप जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये कंप्यूटर के अंदर चला जाएगा और अपने फाइल को आप ओपन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से डिजर्ट पे क्लिक करके ओपन पे क्लिक कर लूँगा तो ये देखिए इस तरीके से जो है ओपन हो चुका है, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो तरीका है कि आप ओपन, जैसे कि मान लीजिए ये आप कट कर दिए, ठीक है। अब आपको रिसेंटली यहाँ पे देख रहे हैं रिसेंट पिक्चर, अगर आप इस तीनों में से किसी पे क्लिक करते हैं तो आप डायरेक्ट उस पिक्चर पे एडिटिंग के लिए जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप सेव बटन पे क्लिक करके जो है क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, यानी कि ये सेव हो गया। लेकिन दोस्तों मान लीजिए कि ये सेव है, ठीक है, और इस पे मैं कुछ और एडिटिंग कर दिया, जैसे कि ये एडिटिंग कर दिया, तो अब अगर हम सेव पे क्लिक करेंगे तो ये सेव नहीं हो पाएगा। आपको इसके लिए क्या करना होगा, सेव एज पे क्लिक करना होगा और सेव एज पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये नाम पहले से ही अवेलेबल है, तो आप इसमें कुछ एडिट करके जो है सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यही सेव रहने दूंगा और यहाँ पे आपसे पूछेगा कि कंफर्म सेव एज, यानी लिखा है कि ये जो है पहले ही ऑलरेडी है, क्या आप इसके जगह पर रिप्लेस करना चाहते हैं, तो बोलेंगे हाँ। जैसे ही आप यस करेंगे तो उसके बाद उस जगह पे ये पिक्चर सेव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट का, तो प्रिंट के सामने भी तीन ऑप्शन आता है। सबसे पहला आता है प्रिंट का, उसके बाद पेज सेटअप का और प्रिंट प्रीव्यू का। दोस्तों जैसे ही आप प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए प्रिंट का जो है आपको एक हुलिया दिखा देगा कि अगर आप प्रिंट मारेंगे इस पेज को तो ये इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं फिलहाल इसे कट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं सेंड ईमेल। अगर दोस्तों ये जो डॉक्यूमेंट आप एडिट कर रहे हैं, अगर आप इसको ईमेल के थ्रू भेजना चाहते हैं तो सेंड ईमेल पे क्लिक करके आप भेज सकते हैं। दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। दोस्तों जो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो मेरा पिक्चर है उस पिक्चर को अगर आप अपने डेस्कटॉप के बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप लगा सकते हैं, ठीक है। दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सेलेक्ट का ऑप्शन है, तो सेलेक्ट का ऑप्शन कब यूज़ किया जाता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कोई एक पिक्चर को ओपन कर लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपने microsoft paint के होम पेज पे एक पिक्चर को ओपन कर लेंगे। दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आता है। तो आप फ्री फॉर्म सिलेक्शन का यूज़ करके जो है ये इस तरीके से आप किसी भी पार्ट को क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर कर मूव कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये सेलेक्ट हो गया, उसके बाद हम कॉपी कर लेंगे इसको, ठीक है। और कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम कहीं पे भी हम इसको पास्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब पास्ट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे पास्ट पे आ गया, यानी कि वो पार्ट कट के आप इसको पास्ट कर सकते हैं। फ्री फॉर्म सिलेक्शन का यूज़ करके आप किसी भी पार्ट को कट करके कहीं पे ही पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसका काम मुख्य रूप से इस चीज़ का होता है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो देख रहे हैं कि क्रूप वगैरह लिखा है, तो आप क्रूप पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देख रहे हैं कि इस फ़ोटो को क्रूप करने के लिए आ जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप अपने फ़ोटो को क्रूप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिसाइज एंड स्क्रू है। रिसाइज एंड स्क्रू पे क्लिक करने के बाद आप अपने तरीके से इस फोटो को जो है कितना हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पे रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से टाइप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रोटेट और फ्लिप लिखा है, आप इस पर क्लिक करने के बाद आप जो भी इमेज देख रहे हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे उसको रोटेट कर सकते हैं। रोटेट लेफ्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखिए इस तरीके से रोटेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से जो है क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, फुल स्क्रीन कर लेंगे। और अब जो टूल बॉक्स के अंदर जो टूल मतलब टूल है, अब हम उसका यूज़ करना सिखाते हैं आपको। सबसे ऊपर आप यहाँ पे देख रहे हैं कि पेंसिल है। पेंसिल का यूज़ करके आप कोई भी चीज़ को लिख सकते हैं या कोई भी चीज़ बना सकते हैं, ठीक है। तो पेंसिल का यूज़ नॉर्मल इस काम के लिए किया जाता है। अब उसके नीचे आप इरेजर देख रहे हैं, इरेजर पे क्लिक करने के बाद आप इस डायग्राम को मिटा सकते हैं, ठीक है। इरेजर का काम होता है कि कोई भी डायग्राम को मिटाना। तो देख रहे हैं कि मैंने इस डायग्राम को मिटा दिया इरेजर का इस्तेमाल करके। कोई एक शेप को लाना होगा, ठीक है। तो आप यहाँ से शेप को बना लीजिए। उसके बाद दोस्तों इस अंदर में आपको अगर कलर भरना हो तो फिल विद कलर पे क्लिक करके आप यहाँ से कलर भर सकते हैं। तो ये इस तरीके से कलर भर लेंगे और कलर चेंज करके यहाँ से आप इस कलर को भी चेंज कर सकते हैं। अब जो दोस्तों यहाँ पे आप ए लिखा है, ये टेक्स्ट है, ठीक है। आप ए पे जैसे ही क्लिक करेंगे और जहाँ भी इसको छोड़ेंगे वहाँ पे टेक्स्ट करने के लिए आ जाएगा। आप कुछ भी टेक्स्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका काम है कि आप क्या टेक्स्ट कर रहे हैं कलर वगैरह चेंज करके। यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करके बोल्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। साइज़ भी बढ़ा सकते हैं ये इस तरीके से, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ से आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो यहाँ से आप बहुत सारा ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर मैं होम पे जाऊँगा। अब जो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैग्नीफायर, आप मैग्नीफायर पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए कि इस तरीके से जो है थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और यहाँ से इसको कम भी कर सकते हैं, ठीक है। ब्रशेज का इस्तेमाल दोस्तों हम लोग करते हैं ब्रश के लिए, इस तरीके से जो है किसी वगैरह का एडिट करने के लिए। तो फिलहाल मैंने इस वीडियो में आपको टूल्स का इस्तेमाल करना सिखाया है और टूल्स के बारे में सिखाया है कि किसका काम क्या है, ठीक है। अब मैं अगली वीडियो में आपको एक नया प्रोजेक्ट बना करके दिखाऊंगा कैसे आपको बनाना है, ठीक है।